Hi guys, welcome back to my channel. My name is Shruti and welcome to Shruti Makeover. कैसे हैं आप लोग? सो finally मैंने ये वाला मेकअप ट्यूटोरियल का वीडियो शेयर किया। मुझे काफ़ी ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रहा था जब से मैंने इनका हेयर स्टाइल का वीडियो अपलोड किया है। तो अगर आपने हेयर स्टाइल का वीडियो नहीं चेक किया है तो आप चेक कर लेना, मैं पिन कमेंट में दे दूँगी या फिर मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगी। आप इस हेयर स्टाइल को ज़रूर ट्राई करना, बहुत ही लेटेस्ट मैंने बनाया है। मेरे चैनल पे आपको ऐसा हेयर स्टाइल कभी नहीं देखने को मिलेगा। इवन जो मेकअप भी था काफ़ी लेटेस्ट था, काफ़ी ट्रेंडिंग था। आ, ये वाला लुक काफ़ी ज़्यादा भी चल रहा है। आप इंस्टा ओपन करते होंगे तो आजकल काफ़ी ज़्यादा चल रहा है। आपने देखा होगा brown liner with some shimmer. So मैंने भी उस तरह का अचीव करने की कोशिश किया है। तो काफ़ी लेटेस्ट है, ट्रेंडिंग है एंड न्यू एंड डिफरेंट है। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने पिलग्रिम का यहाँ पे यूज़ किया हाइड्रेटिंग जेल टोनर। काफ़ी अच्छा टोनर है। सो मैं अपने मॉडल का skin tone, skin type and under tone बता देती हूँ। सो, इनका जो अंडर टोन था वो वार्म अंडर टोन था एंड इनका जो कलर कम्प्लेक्शन था वो मीडियम था, फेयर टू मीडियम के बीच में था। सो, इनके स्किन में ज़्यादा प्रॉब्लम तो नहीं थी, बट अंडर आई के नीचे काफ़ी डार्क सर्कल था, हल्का जो आप देख भी सकते हो। तो इसलिए मैंने टोनर अच्छे से हाइड्रेटिंग वाला यूज़ किया। अब मैं यहाँ Moisturizer यूज़ कर रही हूँ। तो आज मैंने Moisturizer नहीं दिखाना है, आपको कमेंट करके बताना है मैंने कौन सा यूज़ किया, क्योंकि जो मेरे रेगुलर सब्सक्राइबर उनको ज़रूर पता होगा। तो मैं देखती हूँ कितने लोगों गैस कर पाते हैं कि मैंने कौन सा Moisturizer यूज़ किया है। सो, मैं एक चीज़ बोलना चाहती हूँ कि ये लुक ना मैंने इंस्पिरेशन लिया है Leena भूषण मेकअप आर्टिस्ट जो है उनसे, क्योंकि मुझे उनका लुक काफ़ी ज़्यादा पसंद आता है। तो थोड़ा बहुत मैंने उन इंस्पिरेशन लिया है उनके लुक का। एग्जैक्टली मैंने वैसा नहीं किया है, बट हाँ मैं एक वीडियो ज़रूर बनाने वाली हूँ। मैंने सीरीज़ सोचा हुआ है मैं बनाऊँगी, जिसमें मैंने सोचा है क्या कि मैं ना जो भी मेकअप आर्टिस्ट है, जो भी अच्छे मेकअप आर्टिस्ट है, मैं उनके जैसा मेकअप आपसे शेयर करूँ, लाइक उनका इंस्पायर्ड मेकअप। क्योंकि मुझे बहुत लोग बोलते हैं कि आप गुनीत विधि, पारुल गर्ग, फिर Leena भूषण, फिर बहुत सारे हैं, तो आप इनका ना इंस्पायर मेकअप शेयर करो, तो मैं ज़रूर शेयर करूँगी। तो आप इंस्पिरेशन किसी से भी ले सकते हो, आप मेरी वीडियोस को भी इंस्पिरेशन ले सकते हो। देखो ट्यूटोरियल तो मेकअप का वो लोग शेयर नहीं करते हैं, तो आपको बस पिक्चर से ही एनालिसिस करना है कि कैसा मतलब वो मेकअप करते हैं एंड उस तरह का कुछ आप अपने कर सकते हो अपने मॉडल पे, बट क्लाइंट पे नहीं करना। ये जैसे मेरी मॉडल थी तो मैंने सोचा कि चलो मैं इन पे ट्राई कर लेती हूँ, तो मैंने किया एंड लुक भी काफ़ी अच्छा टर्न आउट हुआ था। वैसे आप मुझे बताना, क्योंकि मैं खुद से तारीफ़ नहीं करूँगी, आप मुझे बताओ कुछ आपको डिफरेंट लगा या नहीं, एंड अच्छा लगा या नहीं, थोड़ा लेटेस्ट आपको लगा या नहीं। तो बातें करते करते हम यहाँ तक आ गए। नेक का बेस मैंने ऑलरेडी कर दिया है। क्रेलोन डर्मा से मैंने D five and D four shade को यूज़ किया था। प्राइमर के लिए मैंने स्मैश बॉक्स का यूज़ किया, मैंने स्क्रीन पे दिखा दिया था, मैंने हाथ में पकड़ा हुआ था। अब मैं क्या कर रही हूँ, प्राइमर लगाने के बाद कलर करेक्शन कर रही हूँ, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। अगर आप कलर करेक्शन नहीं करोगे ना तो जो आपका मेकअप है वो ऐशी और ग्रे हो जाएगा। तो इनको काफ़ी ज़्यादा डार्क सर्कल था, इस वजह से मैंने अच्छे से ऑरेंज कलर को अप्लाई किया था। आप ना क्या कर सकते हो, कंसीलर भी ले सकते हो एग्जैक्ट स्किन टोन का, बट मुझे ऐसा लगता है कि इतने ज़्यादा डार्क सर्कल में ना आप ऑरेंज लगाओगे तो ज़्यादा सही रहता है। इसके ऊपर आप क्या कर सकते हो, हल्का सा कंसीलर ऐड कर सकते हो, लाइक जैसे कि मैंने यहाँ टार्ट का कंसीलर यूज़ किया है इन द शेड मीडियम, जो कि इनकी स्किन टोन से मिल रहा था। तो हल्का सा कंसीलर मैंने लिया थोड़ा सा एंड मैंने जो भी मैंने करेक्टर लगाया उसके ऊपर लगा दिया। आजकल ना मैं इस मेथड से जब भी करती हूँ कलर करेक्शन, फिर आ, मैं कंसीलिंग करती हूँ, मुझे ऐसा लगता है बेस काफ़ी फ्लॉलेस लगता है। बट जिनको थोड़ा सा हैवी बेस नहीं चाहिए, लाइक इससे भी ज़्यादा नेचुरल बेस चाहिए, आप ये वाला स्टेप बिल्कुल स्किप कर सकते हो, डायरेक्टली आप फाउंडेशन यूज़ कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं आएगी आपके मेकअप में। सो, यहाँ मैं ब्रश का यूज़ कर रही हूँ। आजकल मुझे ब्रश यूज़ करना बहुत पसंद आ रहा है, मैं पर्सनली शेयर कर रही हूँ। जब से मैंने ब्रश यूज़ करना स्टार्ट किया मेरा टाइम भी बहुत बचता है, मुझे ऐसा लगता है कि मेकअप काफ़ी अच्छा होता है। फाउंडेशन की क्वांटिटी भी थोड़ी कम लगती है क्योंकि जो beauty blender होता है वो बहुत सारे प्रोडक्ट को खा जाता है। बाद में आप beauty blender यूज़ कर सकते हो। नेक्स्ट मैंने सालेटी टिलबरी का फाउंडेशन यूज़ किया इन दी शेड ज़ीरो सिक्स। तो बहुत ही अच्छा फाउंडेशन है, बहुत ही अच्छा। बहुत लोग इसको फाउंडेशन, कोई फाउंडेशन बोलता है, तो भाई प्रोनाउंसिएशन पे मत जाओ, आप फीलिंग समझ सकते हो। ज़रूरी नहीं है हर का प्रोनाउंसिएशन परफेक्ट ही हो। ये उनके लिए था जो कमेंट में ज़रूर बोलने आते हैं, नहीं मैम फाउंडेशन बोलते हैं, आपने फाउंडेशन बोल दिया। फाउंडेशन बोलो या फाउंडेशन बोलो, ये आप पे डिपेंड करता है, बस आप समझ रहे हो ना मैंने क्या बोला। हाँ चलिए, यहाँ पे मैंने अच्छे से लगा दिया था फाउंडेशन को एंड अब इसको ब्लेंड करने के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ पीएसी का ब्रश, फाउंडेशन ब्रश, जो कि है zero seven three, I guess यही नंबर है जितना मुझे याद है। सो, अच्छे से आपको अप्लाई करना है एंड ब्लेंड करना है। इसके बाद हाईलाइटिंग करने के लिए लाइट शेड का कंसीलर यूज़ करोगे, जो कि होगा अगेन टार्ट का। मेरे पास ना अच्छे कंसीलर में टार्ट के कंसीलर है, बहुत सारे हैं अफोर्डेबल में, जैसे कि रिकोड हो गए, लॉरियल हो गए, फिर एज डिवाइन लॉरियल का, मेबलिन है, इनसाइट है, बट मुझे टाटे का कंसीलर बेस्ट लगता है। मैंने दो शेड परचेज किया, एक लाइट एक मीडियम, बहुत अच्छे से काम करता है एंड आराम से आपका एक से दो साल तो चलेगा ही चलेगा। बहुत लोग टू फेस भी यूज़ करते हैं, मैंने अभी तक परचेज नहीं किया, बट मैं सोच रही हूँ कि नेक्स्ट ना मैं टू फेस लूँ। तो अगर आपको पता है कि टू फेस ज़्यादा अच्छा है या फिर टाटे ज़्यादा अच्छे, तो आप कमेंट करके बता सकते हो, नहीं तो मैं फिर से इसी को रीस्टॉक करूँगी, नहीं तो मैं टू फेस परचेज कर करूँगी जब भी सेल नायका पे आएगा। अच्छे से लास्ट में आपको beauty blender से ब्लेंड करना है। Beauty blender is from PAC, बहुत ही अच्छा beauty blender है। नेक्स्ट मैंने फॉरएवर 52 का यूज़ किया है यहाँ पे ब्लशर, बहुत ही अमेजिंग ब्लशर है, बहुत ही अमेजिंग। मुझे लगता है किसी हाई ब्रांड से कम का ये नहीं है, इतना अच्छा इसका फिनिश मुझे लगता है। तो इसको अप्लाई करने के लिए मैंने ब्रश का यूज़ किया है, आप beauty blender से भी डायरेक्टली अप्लाई करके ब्लेंड कर सकते हो। ब्रश की हेल्प से काफ़ी अच्छे से हो रहा था।
आप देख सकते हो मैंने बेस काफ़ी नेचुरल रखा है, मैंने कुछ भी ज़्यादा ओवर नहीं लगाया। मैंने फाउंडेशन की क्वांटिटी सिर्फ एक पंप ली थी एंड मैंने कंसीलर भी बहुत ओवर नहीं लगाया था। मैं थोड़ा लेस प्रोडक्ट यूज़ करती हूँ, मुझे ऐसा लगता है लेस प्रोडक्ट यूज़ करने से ना मेकअप केकी कभी नहीं होता। अगर आपका मेकअप केकी हो जाता है ना तो आप लेयरिंग कम किया करो। आप कंसीलर ही लगाते हो ना, थोड़ा वन से जितना भी एक्सेस होता है उसको रिमूव कर दो तब यूज़ करो। नेक्स्ट मैंने यूज़ किया है यहाँ पे लॉरा मर्सियर का loose powder, one of the best loose powder I ever try. मुझे ऐसा लगता है कि मैं इसके अलावा कोई भी पाउडर पे इन्वेस्ट नहीं करूँगी कि मुझे इतना पसंद आया। ये बिल्कुल भी आपके जो क्रीज लाइन होता है ना उसमें सेटल नहीं होता है। इनको काफ़ी ज़्यादा मतलब अंडर आई के नीचे रिंकल्स है, लाइक इनका जो अंडर आई वाला एरिया था ना काफ़ी ज़्यादा थिन था, जिसकी वजह से ना इनका जो रिंकल्स है वो बहुत विजिबल हो रहा था। आपको वीडियो में नहीं दिख रहा होगा बट सामने से काफ़ी ज़्यादा लूज थी, आइज़ वाली स्किन भी काफ़ी ज़्यादा लूज थी। जब मैं आई मेकअप करूँगी ना तो आप देखोगे तो ये पाउडर से बहुत अच्छे से मतलब इनका ना क्रीज लाइन ठीक हो गया। तो जिनको भी एक्सट्रीम क्रीज लाइन आता है ना उनको ब्यूटी ब्लेंडर से पहले आप क्या करोगे, पाउडर लगाओगे, फिर आप पिज़्ज़ा पफ यूज़ करोगे। पिज़्ज़ा पफ सबसे बेस्ट होता होता है अगर आप चाहते हो कि आपका रिंकल्स दिखाई ना दे। अदरवाइज आप ब्रश यूज़ करो, कुछ भी यूज़ करो, आपका रिंकल्स दिखाई देगा। नेक्स्ट मैंने यूज़ किया है हल्का सा ऊपर से पाउडर Blush फॉरएवर 52 के पैलेट से एंड मैंने ब्राउन्जर यूज़ किया है बेनिफिट का। Highlighter के लिए मैंने यूज़ किया है दो Highlighter मैंने बेसिकली यूज़ किया था, एक मैंने फॉरएवर का यूज़ किया था, एक मैंने मैक का यूज़ किया था। दोनों का दोनों अच्छा, आपको जो लेना है आप ले सकते हो। फॉरएवर अफोर्डेबल में आता है, मैक थोड़ा महंगे में आता है। सो, अच्छे से आपको Highlighter लगा देना है एंड Highlighter लगाने के बाद मेकअप काफ़ी फ्लॉलेस भी दिखाई देता है। जी हाँ, सो, यहाँ पे आप देख सकते हो बेस मेकअप कितने अच्छे से मैंने डन किया है। अब बारी आती है आईब्रो फिलिंग की एंड आईब्रोज भी इनका ना ऊपर नीचे था, लाइक like, जो इनका लेफ्ट वाला आईब्रो था बहुत ऊपर था, राइट वाला आईब्रो थोड़ा नीचे था, डाउन था। तो इस वजह से मैंने जो आईब्रो फिल करने के लिए प्रोडक्ट यूज़ किया मैंने पोमेड यूज़ किया, उससे काफ़ी अच्छे से फिल हो गया था। मैंने शेड आपको दिखा दिया मैंने कौन सा यूज़ किया एंड मैंने कोशिश किया कि दोनों आईब्रो को बराबर फिल इन करूँ। आई मेकअप की ओर बढ़ते हैं। कंसीलर मैंने आईलिड पे लगा दिया, उसको सेट हल्का कर दिया है। मैं यहाँ पे फॉरएवर 52 का ब्राउन काजल यूज़ करी एंड उसको मैं स्मच कर रही हूँ। कोई भी आप ब्लेंडिंग ब्रश ले सकते हो इस तरह से एंड उसको फटाक से फटाक से ब्लेंड करना है, अदरवाइज वो क्या होता है बैठ जाता है। नेक्स्ट मैंने यूज़ किया है Huda Beauty Naughty Nude eye shadow palette and मैं नॉटी शेड को पिक कर रही हूँ। स्मॉल ब्लेंडिंग ब्रश, आप बड़ा भी यूज़ कर सकते हो, छोटा भी यूज़ कर सकते हो, बट मैं बोलूँगी मीडियम शेड शेप का आपको यूज़ करना है ये वाला। तो इस तरह से आपको अब क्या करना है, जो आपने काजल लगाया है आपको एक सर्कल दिख रहा होगा, आपको लग रहा होगा ये ब्लेंड नहीं है, तो ब्लेंड करने के लिए आपको डार्कर ब्राउन शेड को लेना है या मीडियम ब्राउन शेड को एंड इस तरह से सारे एजेस को आपको ब्लेंड करते जाना है। थोड़ा टाइम लगेगा बट हो जाएगा। नेक्स्ट मैंने लाइट शेड को यूज़ किया है, ये वाले जो आप देख सकते हो लाइटर ब्राउन शेड आपको मॉर्फी के पैलेट से बहुत सारे दिख रहे होंगे। मैंने मॉर्फी का पैलेट फिर यूज़ किया था। मैंने दो तीन पैलेट यूज़ करती हूँ, एक पैलेट पर्टिकुलरली मैं यूज़ नहीं करती हूँ, सारे पैलेट खोल के रखती हूँ एंड जो शेड मुझे लगता है ना कि जाएगा मैं वो यूज़ करती हूँ। एंड आप देख सकते हो जब मैं ब्लेंडिंग कर रही हूँ तो इनके जो फाइन लाइन से हल्के फुल्के आइज़ पे आप देख रहे होंगे वो भी थोड़े नज़र आ रहे हैं। तो डोंट वरी, हम उसको अच्छे से कवर करेंगे, ब्लेंड करेंगे। जितना आप ब्लेंडिंग करोगे ना उतना आपका आई मेकअप अच्छा होगा। तो इस तरह से ब्लेंडिंग ब्लेंडिंग ब्लेंडिंग। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे काजल यूज़ किया है रिकोड का। सो सॉरी आपको सीटी की आवाज़ आ रही होगी क्योंकि मैं मॉर्निंग में वॉइस ओवर कर रही हूँ एंड अभी खाना बन रहा है, यानी नाश्ता बन रहा है या जो भी बोलो आप। अब मैंने शिमर यूज़ किया, मैंने स्क्रीन पे लगा दिया मैंने कौन सा शिमर यूज़ किया है। फिंगर की हेल्प से शिमर लगाओगे बहुत अच्छा पिगमेंटेशन आता है। हल्का फुल्का इसको ब्लेंड भी कर सकते हो आप, आपकी मर्जी है। नेक्स्ट मैंने ब्राउन काजल को यूज़ किया एज ए लाइनर इस तरह से। एंड आज ना मैं सिर्फ क्या करूँगी, मैट लाइनर नहीं रखूँगी, मैं इसके ऊपर शिमर दूंगी। लाइक like, जो शिमरी शेड हम सेंटर पे यूज़ करते हैं ना, उसी शिमर शेड को मैं लाइनर के ऊपर दूंगी। तो आपको मैं दिखाऊंगी मैंने कौन सा शेड यूज़ किया। मैंने नॉटी न्यू आई शेडो पैलेट से ही यूज़ किया है शेड को। लाइक मैंने डार्कर ब्राउन शेड को यूज़ किया है। आप कोई सा भी डार्कर ब्राउन शिमरी शेड को पिक कर सकते हो। काफ़ी अच्छा लग रहा था इनका आई मेकअप, सामने से और ज़्यादा खूबसूरत लग रहा था। कोई चीज़ होता है ना कैमरे पे इतने कैप्चर नहीं होता, बट सामने से बहुत ही खूबसूरत लग रहा था। तो मैं आपको दिखाती हूँ, मैंने ये वाले शेड को दिया था। ये जो आपको नॉटी के बगल में दिख रहा है, जस्ट नॉटी के जस्ट बगल में आपको डुओ क्रोम शेड दिख रहा होगा, ये वाले शेड को मैंने यूज़ किया था। एंड इस तरह से आप अप्लाई कर सकते हो। छोटा सा ब्रश आप ले लेना एंड उसकी हेल्प से आप अप्लाई कर सकते हो। काफ़ी अच्छा आई मेकअप लगेगा, काफ़ी डिफरेंट होगा, आपके ब्राइड को पसंद भी आएगा। नेक्स्ट मैंने ग्लिटर के लिए यूज़ किया है दो ग्लिटर, एक है L I T, L I T का ही दोनों है, हार्ट ऑफ गोल्ड शेड, एक है शैम्पेन विशेज। तो मैंने सेंटर पे लगाया था हार्ट ऑफ गोल्ड एंड मैंने इनर कॉर्नर के पास हल्का सा लगाया था शैम्पेन विशेष शेड को। इस ग्लिटर का मैंने दो और शेड मंगवाया है, तो नेक्स्ट वीडियो में आपको दिखाऊंगी मैंने कौन सा शेड मंगवाया है। एंड गाइज हाँ, एक और बात, आजकल मैं हेयर स्टाइल की वीडियो काफ़ी ज़्यादा शेयर कर रही हूँ क्योंकि आप लोग ना बोर हो गए थे मेकअप की वीडियो देख के। आप लोग बोलते थे मेकअप का तो मैम शेयर करते ही हो, हेयर का शेयर कर दो। बहुत सारे हेयर स्टाइल की वीडियो शेयर किए, तो आपने अभी तक नहीं देखा है तो प्लीज़ एक बार ज़रूर देखना, मेरे चैनल को विजिट करना, आपको बहुत अमेजिंग अमेजिंग हेयर स्टाइल के वीडियो देखने को मिलेंगे। एंड हेयर स्टाइल की वीडियो पे मैं सॉन्ग लगाना ज़्यादा प्रेफर करती हूँ, मुझे ऐसा लगता है कि ज़्यादा सही रहता है। बट आपको क्या चाहिए, वॉइस ओवर करके बताऊँ या फिर मैं जैसे सॉन्ग लगाती हूँ वैसे बताऊँ, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आई मेकअप ऑलमोस्ट हमारा डन है, बट फिनिशिंग अभी बाकी है। आप देखना इसके बाद फिनिशिंग जब मैं दूंगी आई मेकअप कितना ज़्यादा अच्छा लगने लगेगा। अब भी इतना अच्छा नहीं लग रहा है ना आपको, आगे आप देखना, देखते जाओ आप। नीचे मैंने हल्का सा ब्लैक आई शेडो यूज़ किया है एंड मैंने ब्राउन आई शेडो यूज़ किया है एंड मैंने जो शिमर शेड को हल्का सा लाइनर पे अप्लाई किया था उसको भी मैंने हल्का सा अप्लाई किया है।
आप देखना जब आई मेकअप बैलेंस होगा ना ऊपर नीचे का, इतना अच्छा आई मेकअप लगता है। ट्रस्ट मी, ट्रस्ट द प्रोसेस। मैं आपको यही बोलूँगी, आप मेकअप जब भी करते हो आप प्रोसेस को ट्रस्ट करो। मैं स्टार्टिंग में क्या करती थी, बहुत घाई घाई करती थी, बहुत फटाफट मुझे मेकअप करना होता था। मैं क्या करती थी, पेशेंस लेवल ही मेरे में नहीं था। बट अब जब से मुझमें पेशेंस थोड़ा आया है ना, मुझे ऐसा लगता है मेरा मेकअप इंप्रूव हुआ है ना। आप लोग भी मुझे बोलते हो कि मैम काफ़ी इम्प्रूव हुआ है, तो मुझे ऐसा लगता है कि ज़्यादा घाई घाई करने से ना मेकअप कभी भी अच्छा नहीं होता है। आपको कंसीलर लेके लाइनर को पूरा एजी दिखाने के लिए इस तरह से यूज़ करना है कंसीलर को। आपको भी फ्लैट ब्रश यूज़ कर सकते हो। हमारा आई मेकअप ना ऑलमोस्ट डन है। कंसीलर लगाने से काफ़ी अच्छा लुक आया है। कंसीलर जब मैंने यहाँ पे यूज़ किया ना, हल्का सा फेड हो गया था लाइनर, तो फिर से मैंने हल्का सा अप्लाई कर दिया शिमर को। अब हम इसके बाद यूज़ करेंगे क्या, आप ही मुझे बताओ मुझे क्या यूज़ करना चाहिए, क्या आपको इनकम्प्लीट लग रहा है। तो इसके बाद जो आई मेकअप में सबसे इम्पॉर्टेंट होता है वो होता है मस्करा। अगर आप मस्करा नहीं लगाओगे तो आपका जो आई मेकअप है ना वो खिल के नज़र नहीं आएगा। तो मस्करा यूज़ कर लेना है। एंड इसके बाद हम लैसेज यूज़ कर लेंगे। लैसेज मैं कौन सा यूज़ करती हूँ आपको पता ही है, मिंक लैसेज का। एंड लैसेज लगा दिया। अब आई मेकअप देखो आप, दोनों आइज़ में आपको डिफरेंस दिख रहा है। लैसेज लगाने से तो लुक में चार चांद लग गया है। <laughs> दोनों तरफ का आई मेकअप मैं कर दी, मैंने ऑफ कैमरा ही कर दिया क्योंकि ये दोनों दिखाऊंगी कोई मतलब नहीं बनता है। लिप लाइनर के लिए मैंने यूज़ किया के ब्यूटी का lip liner in the shade fame. बहुत ही अमेजिंग लिप लाइनर है, बहुत ही अमेजिंग। आपको ज़रूर इन्वेस्ट करना चाहिए इस लिप लाइनर पे। सो, अच्छे से हमने यहाँ पे लिप लाइन किया है। लिप लाइन आप जब भी करते हो तो आपको एक बात का ध्यान रखना है कि आप बराबर करोगे, थोड़ा टाइम लगेगा, बट आप दोनों तरफ का देखोगे कि बराबर हुआ है या नहीं। नीचे भी आपको इस तरह से लिप लाइन कर लेना अच्छे से। लिपस्टिक के लिए मैंने दो लिपस्टिक का यूज़ किया है। एक मैंने यूज़ किया है लॉरियल का, एक मैंने रिकोड का। लॉरियल का शेड है वन हंड्रेड फाइव, रिकोड का ज़ीरो ज़ीरो थ्री। लिपस्टिक लगा देने के बाद बहुत अच्छा आई मेकअप लग रहा था। मैंने आई मेकअप थोड़ा सा बोल्ड किया है, इस वजह से मैंने लिपस्टिक न्यूड रखा है। आप रेड भी लगा सकते हो, बट मुझे रेड इतना पसंद नहीं आता है। एंड Lip gloss के लिए मैंने टिप्सी ब्यूटी का Lip gloss यूज़ किया है, plumping gloss basically. And look at the final look, आपके सामने है फाइनल लुक। आप देख सकते हो काफ़ी अच्छा लग रहा है लिपस्टिक लगाने के बाद। लोअर लैश में मस्करा लगा देना है, जो भी फॉल आउट था क्लीन कर दीजिएगा। एंड हल्का सा ना इनको राइट साइड के जो आप नीचे मोल देख रहे हो इनको मोल है छोटा सा, जो वो कवर हो गया फाउंडेशन से, इसलिए वो आपको उठा हुआ नज़र आ रहा होगा। बहुत लोग को सोचेंगे ये क्या है, आपने कुछ नीचे गिरा हुआ है, फॉल आउट है, तो नहीं, मोल है इनका, वो जो कि छुप गया है फाउंडेशन लगाने से। Highlighter फिर से मैंने यूज़ कर लिया है हल्का, मैक का फिक्सर मैंने यूज़ कर लिया। एंड फाइनल रिजल्ट, आप ब्रोबोन को हाईलाइट कर लेना, क्योंकि इनर कॉर्नर को हाईलाइट करने के लिए मैंने शिमर ही यूज़ कर लिया था, गोल्डन शिमर। बस फाइनल लुक यहीं पे कंप्लीट होता है। होप ये वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा। इतनी दूर आपने देखा है, कुछ ना कुछ तो नया ज़रूर सीखा होगा। अगर आपने कुछ नया सीखा है तो आप ज़रूर कमेंट करके बताइएगा आपको क्या अच्छा लगा, क्या अच्छा नहीं लगा, आप मुझे बता सकते हो। होल लुक आपको कैसा लगा, क्योंकि होल लुक होने के बाद लुक काफ़ी ज़्यादा अच्छा आया था एंड मेकअप काफ़ी अच्छा लग रहा था, काफ़ी रॉयल सा लुक है, काफ़ी डिफरेंट सा लुक है, इसलिए मैंने बोला कि LATEST makeup है। आप इसको LATEST H D makeup बोल सकते हो क्योंकि काफ़ी डिफरेंट मैंने शेयर किया है। तो इसी तरह के और वीडियो अगर आपको कम देखने हैं तो आप मुझे कमेंट करना एंड आपको किस मेकअप आर्टिस्ट का इंस्पायर लुक देखना है आप मुझे वो भी कमेंट करना, मैं डेफिनेटली शेयर करूँगी मेरी कंफर्ट जोन से निकल के। एंड मेरे लिए भी चैलेंजिंग होगा कि आ, मैं आ, मतलब आपको सिखाऊंगी, तो इसलिए आप ज़रूर कमेंट करना। तो इस वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो, भर भर के प्यार दो। हेयर स्टाइल की वीडियो नहीं देखी है तो देख लो। एंड इस पूरे वीडियो में आपको सबसे अच्छा पार्ट क्या लगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। आईज अच्छी लगी, लिप्स अच्छी लगी, बेस अच्छा लगा, क्या अच्छा लगा आप मुझे ज़रूर बताना। सो, मेरी मॉडल का नेम मैं बता दूं आपको, सपना है इनका नेम। जी हाँ, काफ़ी अच्छी एंड प्यारी लग रही है। आउटफिट इनका खुद का था, ज्वेलरी मेरा था जो कि मैंने मीशो से परचेज़ किया था। सच में बहुत ही अफोर्डेबल ज्वेलरी है, अंडर थाउजेंड रुपीज़ का ज्वेलरी है। सो चलिए मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों से। हल्दी मेकअप मैं शेयर करने वाली हूँ नेक्स्ट आपसे, तो स्टे ट्यून। एंड आपको कोई सीरीज़ देखना है तो आप वो भी कमेंट करके बता सकते हो, पार्लर का वीडियो देखना है वो भी बता सकते हो, बट कमेंट ज़रूर करना। मैं इस वीडियो के नीचे पर्टिकुलरली कमेंट पढ़ने वाली हूँ कि आप लोग क्या मुझे बोलते हो, ताकि मैं नेक्स्ट वीडियो में उसको इंप्रूव करूँ एंड उस वीडियो को शेयर करूँ। Bye bye, take care, love you all, stay happy and stay blessed. Bye bye.